नमस्कार, HimachalExamHub में आपका स्वागत है। आज हम पेपर डिस्कस करने वाले हैं Labour Inspector का, जिसका Post Code है 629। हम final answer key के अकॉर्डिंग इसके आंसर डिस्कस करेंगे। इसका पूरा जीके सेक्शन डिटेल में डिस्कस किया जाएगा, जो आने वाले हिमाचल के एग्ज़ाम में ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। भारत में नवपाषाण काल इससे पूर्व नहीं था, तो इसका होगा डी, 6000 बीसी पूर्व। अगर हम नवपाषाण काल की बात करें तो इस, इस काल में, ए, मानव ने कृषि और पशुपालन शुरू किया था और एक जगह रहकर खेती करना स्टार्ट करी थी, जिसके, जिससे उसका जीवन स्थायी हो गया था और वो एक जगह टिक कर रहने लगा था। इसका आंसर होगा D. Question number 2, which of the following was an inland town of Gujarat during the Harappan period? निम्न में से कौन सा हड़प्पा काल के दौरान गुजरात का भीतरी शहर था? तो ये था आपका रोजड़ी। इसका आंसर होगा बी। अगर हम हड़प्पा काल की बात करें, सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें, तो इसका पीरियड था आपका 2500 बीसी से 1750 बीसी तक। अगर हम इसके फीचर्स की बात करें हड़प्पा की, तो इसमें सिस्टमेटिक टाउन प्लानिंग, प्लानिंग थी, ग्रिड सिस्टम था और इसमें जली हुई ईंटें, ए, अ, जली हुई ईंटों का यूज़ किया जाता था घर बनाने में। और हड़प्पा सभ्यता में वेल मैनेज्ड ड्रेनेज सिस्टम था और ये हाईली अर्बनाइज्ड था। और अगर हम बात करें कुछ साइट्स की, हड़प्पा की मुख्य, अ, साइट्स की, तो जैसे, ए, हो गया आपका मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो को मृत, अ, मृतकों का टीला भी कहा जाता था, माउंट, माउंट ऑफ डेड। 1922 में स्थापना की गई थी मोहनजोदाड़ो, अ, की राखलदास बनर्जी के द्वारा। और इसके फीचर्स मोहनजोदाड़ो के, इसमें क्या-क्या मिला है, तो इसमें great bath, great granary, granary, assembly hall, dancing girl जो ब्रॉन्ज, अ, मेटल से बनी थी, यहाँ पे मिली हैं। अगर हम बात करें चन्हुदड़ो की, तो इसकी स्थापना, इसकी जो डिस्कवरी थी तो वो एन जी मजुमदार ने की थी 1931 में, और ये प्रेजेंट सिंध पाकिस्तान में स्थित है। और, अ, मोहनजोदा, अ, चहुदा, चन्हुदड़ो से मनके बनाने के कारखाने के एविडेंस भी प्राप्त हुए हैं। ये भी बात आपने ध्यान में रखनी है, ये भी Previous Year Paper में आ चुका है। अगर हम कालीबंगा की बात करें तो इसको डिसव-, डिस्कवर किया गया था अमलानंद घोष के द्वारा उन्नीस सौ तिरवंजा में, और यह स्थित है घग्गर नदी के किनारे, जो श्री श्री गंगानगर राजस्थान में स्थित है। और यहाँ से एविडेंस मिले हैं आपके जुते हुए खेत के, नक्काशीदार ईंटों के, अग्निवेदिका के, पक्की ईंट का हल यहाँ से मिला है, बोन्स मिली हैं यहाँ पे ईंट ऊँट की। तो ये बातें आपने ध्यान में रखनी है। अगर हम लोथल की बात करें तो लोथल आपका प्रेजेंट गुजरात में स्थित है। यहाँ पे एविडेंस मिले हैं आपके चावल के। धौलावीरा धौलावीरा भी आपका गुजरात में स्थित है, कच्छ कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। और यहाँ पे स्टेडियम के एविडेंस मिले हैं। और राखीगढ़ी की बात करें अगर हम तो ये हरियाणा में स्थित है। यहाँ पे लार्जेस्ट यह यह लार्जेस्ट इंडस वैली साइट है। तो ये इम्पोर्टेंट साइट्स हो गई हड़प्पा इंडस वैली सिविलाइजेशन की। Question number third, Amari culture flourished in, Amari संस्कृति फली फूली थी। तो ये फली फूली थी आपके final answer key के अकॉर्डिंग इसका आंसर होगा ए और बी, अफगानिस्तान और बलूचिस्तान में। ये जो आपको आंसर बताए जा रहे हैं ये final answer key के अकॉर्डिंग आंसर है और इसको मैं डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ ताकि आने वाले एग्जाम में ज़रूर आपको हेल्प मिल सके। फोर्थ क्वेश्चन, आरण्यक अथवा वन ग्रंथ स्वरूप संबंध है, ये संबंध है आपके ब्राह्मण से, ए। फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें तो जैन स्मृति के अनुसार महावीर के तत्कालिक पूर्ववर्ती कौन था? तो ये थे आपके पासरव, पासरवा। अगर हम जैनिज़्म की बात करें तो जैनिज़्म में 24 तीर्थंकर हुए। जो फर्स्ट तीर्थंकर थे उनका नाम था ऋषभदेव और जो ट्वेंटी थर्ड तेईसवें तीर्थंकर थे उनका नाम था पार्श्वनाथ और जो आपके चौबीसवें तीर्थंकर थे उनका नाम था महावीर स्वामी। अगर हम महावीर स्वामी की बात करें तो इनका जन्म हुआ था आपका 540 ईस्वी पूर्व वैशाली के निकट कुंडल ग्राम में। और इन महावीर स्वामी जी के पिता का नाम था सिद्धार्थ, ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आ चुका है। और इनके माता का नाम था त्रिशिला, ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आ चुका है। महावीर के बचपन का नाम क्या था, ये भी क्वेश्चन पूछते हैं प्रीवियस ईयर में कि महावीर के बचपन, महावीर स्वामी जी के बचपन का नाम क्या था। तो बचपन का नाम था इनका वर्धमान। और इनको निर्वाण की प्राप्ति हुई थी पावापुरी बिहार में बहत्तर वर्ष की आयु में, सेवेंटी टू ईयर्स की एज में। और अगर हम बात करें कि महावीर स्वामी की मृत्यु के पश्चात जैन धर्म का प्रथम अध्यक्ष कौन था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर Paper में। तो इसका अध्यक्ष था सुधर रमन।
और जैन धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं, ये भी पूछा गया है एग्जाम में काफ़ी बार। सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण, ये जैन धर्म के त्रिरत्न हैं। अगर हम जैन धर्म की बात करें तो ये डिवाइड हुआ है दो भागों में, दिगंबर और श्वेतांबर। दिगंबर बिना वस्त्रों के जीवन व्यतीत करते हैं और श्वेतांबर श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। ये भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया है। अगर हम जैन टेक्स्ट की बात करें तो ये किस भाषा में लिखे गए हैं, तो ये लिखे गए हैं आपके प्राकृत भाषा में। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर में। Previous Year Paper में ये भी पूछा गया है इन जैन धर्म की काउंसिल्स के बारे में, संगतियाँ कहाँ पे हुई थी। फर्स्ट संगति इसकी हुई थी, फर्स्ट काउंसिल इसकी हुई थी पाटलिपुत्र में तीन सौ बीसी में, और सेकंड काउंसिल हुई थी इसकी वलभी में पाँच सौ बारह ईस्वी पूर्व। और ये भी पूछा गया है Previous Year Paper में कि जैन धर्म के ग्रंथों को क्या कहा जाता है और किस नाम से जाना जाता है। पूर्व या आगमन के नाम से जाना जाता है। ये सारे क्वेश्चन Previous Year में पेपर में पूछे जा चुके हैं जो मैंने आपको बताए, तो ये बातें भी आपने ध्यान में रखनी है। अगर हम सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें, कौन सा मौर्य शासक अमित्र घट नाम से भी जाना जाता था, तो ये जाना जाता था आपका बिंदुसार। बिंदुसार सेकंड रूलर था मौर्य डायनेस्टी का। अगर हम मौर्य डायनेस्टी की बात करें तो इसकी नींव पड़ी कैसे, तो इसकी नींव पड़ी आपकी चाणु चाणक्य की मदद से, जो चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हराया था और मगध का शासक बना था धनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य। तो चंद्रगुप्त मौर्य को फाउंडर कहा जाता है मौर्यन डायनेस्टी का। और अगर बात करें चंद्रगुप्त मौर्य की, तो चंद्रगुप्त मौर्य और सेलुकस निकेटर के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य की जीत हुई थी। ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में आ चुका है। और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन थे, कौन से कवि थे, तो मेगस्थनीज, जिन्होंने इंडिका की रचना की, वो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कवि थे। ठीक है, ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में आ चुका है। चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म अपनाया था, तो इन्होंने जैनिज्म अपनाया था। ये भी Previous Year Paper में पूछा गया है। और अपने अंतिम समय में वो कहाँ गए थे, वो कहाँ पे थे चंद्रगुप्त मौर्य, तो वो कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में थे उस टाइम। और अगर हम सेकंड इसके रूलर की बात करें बिंदुसार की, जो चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे, तो इनको और किसका नाम से जाना जाता था, तो इनको जाना जाता था अमित्र घाट। अमित्र घाट के नाम से भी जाना जाता था बिंदुसार को। अगर हम अशोका की बात करें, जो इसके थर्ड रूलर थे और जब सबसे शक्तिशाली रूलर थे मौर्य डायनेस्टी के, तो इनकी अगर माता जी का बारे में का नाम पूछ, पूछा जाता है कि अशोका की माता जी का क्या नाम था? सुबन सुभद्रांगी इनकी माता जी का नाम था। और अशोक कहाँ के गवर्नर रहे थे शासक बनने से पहले? तो शासक बनने से पहले उज्जैन तथा तक्षशिला के गवर्नर रह चुके थे। ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है। अगर ऐसा भी पूछा जाता है कि श्रीनगर की स्थापना किसने की, तो श्रीनगर की स्थापना भी अशोक ने की थी। और इसमें यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है अशोक से रिलेटेड कलिंग विजय के बारे में कि कलिंग जो युद्ध हुआ था ये कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व हुआ था। और उस टाइम जब कलिंग युद्ध हुआ था तो कलिंग का राजा कौन था? ये भी तो नंदराज उस टाइम राजा था कलिंग का। और कलिंग आज प्रेजेंट उड़ीसा में स्थित है। ये भी क्वेश्चन Previous Paper में पूछा गया है। और हम बात करें अशोका की, तो अशोका ने कब हिंसा को छोड़ दिया था? तो हिंसा को छोड़ दिया था अशोका ने कलिंग वॉर के बाद। इसके बाद उन्होंने धम्म विजय को अपनाया कि धर्म से ही विस्तार करना है अपने साम्राज्य का। ये भी Previous Year Paper में क्वेश्चन पूछा गया है। अगर हम बात करें कि शिक्षा दीक्षा किसने दी अशोका को बौद्ध धर्म की, तो ये दी उपगुप्त ने, जो उनके गुरु थे, उनसे इसने उन्होंने दीक्षा ली। अगर हम बात करें कि अशोका ने प्रसार प्रचार के लिए, बौद्ध बौद्धिज्म के प्रसार प्रचार के लिए किसे श्रीलंका भेजा, तो ये भेजा था उन्होंने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को। ठीक है। और अगर ये भी क्वेश्चन Previous Paper में पूछा गया कि अशोक के जो पिलर हैं, स्तंभ लेख हैं, वो किस भाषा में हैं, तो ये है आपके प्राकृतिक भाषा में। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सांची, सारनाथ, तक्षशिला ये जो स्तूप हैं ये किसने बनवाए, तो ये बनवाए हैं आपके अशोका ने। और ये भी पूछा जाता है कि मौर्यन डायनेस्टी का लास्ट रूलर कौन था, तो ये रूलर था आपका बृहद्रथ। और बृहद्रथ की हत्या किसने की, तो ये की थी आपकी पुष्यमित्र शुंग ने, जो जिससे शुंग ने जिसने शुंग डायनेस्टी की स्थापना करी। तो ये जो क्वेश्चन मैंने सारे बताए ये Previous Year Paper में पूछे जा चुके हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, seventh, who was the founder of Satavahana dynasty? Satavahana राजवंश का संस्थापक कौन था? तो ये संस्थापक थे आपके सिमुक सी। अगर हम सातवाहन डायनेस्टी की बात करें तो इनके संस्थापक तो आपको पता लग गया कि सिमुक थे। और सबसे शक्तिशाली शासक कौन था सातवाहन का, ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया। तो शातकर्णी सबसे शक्तिशाली शासक था सातवाहन का।
और जो गौतम पुत्री सतकर्णी थे, इन्होंने किसको हराया था? तो इन्होंने शक तथा पार्थिनियों को हराया था। ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है। तो ये बातें आपने ध्यान रखनी है। Eighth question, Harshavardhana suffered defeat at the hands of. Harshvardhan को किसके हाथों पराजय झेलनी पड़ी थी? तो हर्षवर्धन को पराजय झेलनी पड़ी थी पुलकेशन द्वितीय के हाथों से। अगर हम हर्षवर्धन की बात करें तो पुष्यभूति वंश से था। और हर्षवर्धन के राज राज दरबार कवि कौन थे? ये क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है। तो बाण भट्ट इनके राज दरबार कवि थे। और बाण भट्ट ने किसकी रचना की? तो बाण भट्ट ने रचना की आपकी कादम्बरी की, हर्षचरित्र की। हर्षचरित्र में हर्षवर्धन के शासनकाल, शासन की जानकारी मिलती है। ये क्वेश्चन भी Previous Year Paper में पूछे जा चुके हैं। और कौन सा चीनी यात्री हर्षवर्धन के दरबार में आया था? तो हेन सॉन्ग, हेन सॉन्ग हर्षवर्धन के दरबार में आया था। ये क्वेश्चन भी Previous Year Paper में पूछा जा चुका है। और चीनी यात्री हेन स्वांग ने हर्षवर्धन को किस नाम से बुलाया, क्या नाम दिया? तो उन्होंने शिलादित्य के नाम से हर्षवर्धन को संबोधित किया। ये क्वेश्चन भी Previous Year Paper में पूछा जा चुका है। तो ये सारे क्वेश्चन आपने ध्यान में रखने हैं। Ninth question, the first Muslim incursion on Deccan occurred during the reign of. किसके शासन के दौरान दक्षिण में प्रथम मुस्लिम आक्रमण हुआ? तो ये हुआ आपका final answer key के अकॉर्डिंग इसका आंसर है सी, जलालुद्दीन खिलजी। जो भी आपको क्वेश्चन मैं आंसर बता रहा हूँ वो final answer key के ही अकॉर्डिंग चल रहा हूँ, इसके बाहर कुछ नहीं बता रहा हूँ। और जो डिटेल में क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ वो आने वाले एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल होंगे, क्योंकि ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में आए हैं जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। और अगर हम इस क्वेश्चन में बात करें खिलजी डायनेस्टी की वास बात करें तो इनका टेन्योर कितना था? 1290 से 1320 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया। और खिलजी डायनेस्टी के फाउंडर आपके जलालुद्दीन खिलजी थे। जलालुद्दीन खिलजी ने मंगोलों को पराजित किया था और इसके शासनकाल में मंगोल दिल्ली में बसे थे, जिन्हें नवीन मुसलमान कहा गया है। ये भी बात आपने ध्यान रखनी है। ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है कि नवीन मुसलमान कौन थे, तो मंगोल थे। अगर हम बात करें जलालुद्दीन खिलजी की, तो इनकी हत्या करी थी अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे में। और अगर बात करें हम अलाउद्दीन खिलजी की, तो इन्होंने शासन किया था बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक। और शासक बनने से पहले ये सूबेदार थे अलाउद्दीन खिलजी, कहाँ के? कड़ा मान मानिकपुर के। और अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी विजय से खुश होकर खुद को सिकंदर सानी कहा, जिसका मतलब है द्वितीय सिकंदर।
तो ये उपाधि उन्होंने धारण की। ये भी Previous Year Paper में क्वेश्चन पूछा गया है। और ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है कि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या नहीं माना, तो इन्होंने उलेमा, उलेमा वर्ग के प्रभाव को नहीं माना। और बाजार नियंत्रण प्रणाली शुरू की अलाउद्दीन खिलजी ने, ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है। और जो मूल्य नियंत्रण है उसके लिए इन्होंने दीवान रियासत और साहना मंडी के पद की नियुक्ति की, ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है। और गुप्तचर विभाग से संबंधित कौन थे, तो बरीद और मुनहियान गुप्तचर विभाग से संबंधित थे अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में। ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है इस, इसमें कि अलाउद्दीन खिलजी का जो सेनापति था वो कौन था, तो मलिक काफूर सेनापति थे इनके, जिन्होंने दक्षिण भारत अभियान का नेतृत्व किया। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में कवि कौन था, तो अमीर खुसरो कवि थे। अमीर खुसरो को और किस नाम से जाना जाता है, तो तोता हिंद के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है। और अमीर खुसरो किसका आविष्कार किया, सितार और तबले का आविष्कार अमीर खुसरो के द्वारा किया गया। और पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या-क्या बनाया, तो अलाई दरवाज़ा, हौज खास का निर्माण करवाया अलाउद्दीन खिलजी ने। और अलाउद्दीन खिलजी के बाद कौन शासक बना खिलजी डायनेस्टी का, तो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी बना। और कुतुबुद्दीन, इसमें ये क्वेश्चन भी बनता है कि किसने अपने आप को खलीफा का टाइटल दिया, तो ये दिया आपका कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, जो लास्ट रूलर थे खिलजी डायनेस्टी के। तो ये सारी बातें आपने ध्यान में रखनी है। Tenth question, the ruling dynasty established in India at the instance of Timur was, Timur के अनुरोध पर भारत में स्थापित राजवंश था, तो ये था आपका बी, सैयद राजवंश। अगर हम तैमूर की बात करें तो तैमूर ने भारत पर आक्रमण कब किया, तो तेरह सौ अट्ठानवे में किया। अगर हम बात करें कि किसको उन्होंने सौंपा था अपना सब कुछ भारत के जाने से पहले, भारत से जाने से पहले, तो खिजर खां को, जो उसका सेनापति था, उसको उसने शासक नियुक्त किया था। तो जो खिजर खान है उसने ही फिर सैयद डायनेस्टी की शुरुआत करी, वही फाउंडर था सैयद डायनेस्टी का खिजर खान। तो ये बातें आपने ध्यान में रखनी हैं। Eleventh question, the first Mughal building with complete marble facing was, पूर्ण मार्बल फेसिंग वाली प्रथम मुगल इमारत थी, तो ये थी आपकी डी, एतमाद उल दौला का मकबरा।
अगर हम एतमाद उल दौला के मकबरे की बात करें तो इसका निर्माण किसने करवाया? इसका निर्माण करवाया था आपका नूरजहाँ ने। किसकी याद में? अपने पिता की याद में। पिता का नाम था इनका मिर्जा गियास बेग। तो ये बातें भी आपने ध्यान में रखनी है। ट्वेल्थ क्वेश्चन की बात करें तो which governor general inflicted a decisive defeat on the Maratha confederation? किस गवर्नर जनरल ने मराठा राजसंघ को निर्णायक पराजय प्रदान की थी? तो ट्वेल्व का आंसर होगा आपका सी, लॉर्ड हेस्टिंग्स। अगर हम बात करें इसमें कि first governor general of Bengal कौन रहे हैं तो Warren Hastings first governor general of Bengal रहे हैं। ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा जाता है। First viceroy of India कौन रहे हैं? ब्रिटिश, तो लॉर्ड कैनिंग रहे हैं। First governor general of India कौन रहे हैं? तो विलियम बेंटिक रहे हैं। ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए हैं। अगर हम बात करें कि जो सब्सिडारी अलायंस है ये किसने स्टार्ट किया था, तो लॉर्ड वेल्सली ने स्टार्ट किया था। अगर हम बात करें मिंटो की, मिंटो बिल, मिंटो बिल कब आया? तो ये 1909 में इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें कहा गया था कि रिलीजन के आधार पर अलग अलग इलेक्शन होंगे। तो ये सारी बातें आपने ध्यान में रखनी है, जो प्रीवियस ईयर पेपर में पहले भी पूछी जा चुकी हैं। तेरहवें क्वेश्चन की बात करें, which poet was considered the ablest writer in Persian during the Akbar's period? किस कवि को अकबर के काल के दौरान फारसी का प्रतिभा संपन्न लेखक माना जाता है? तो ये माना जाता है आपका अबुल फजल को, ए। अगर इस क्वेश्चन में हम और भी ऑप्शनों की डिस्कस, ऑप्शनों के बारे में डिस्कस करें तो अमीर खुसरो कौन थे? अमीर खुसरो कोर्ट पोइट थे अलाउद्दीन खिलजी के, ठीक है। और फिजी की बात करें तो ये भी अकबर के दरबार में पोइट थे, नौ रत्नों में से ये भी एक थे, अकबर के जो नौ रत्न थे उसमें। अगर निज़ामी की बात करें तो ये कोर्ट पोइट थे कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार में। ये भी क्वेश्चन पूछा जा-, जाता है कि निज़ामी कोर्ट पोइट थे किसके दरबार में, तो ये बात भी अपने ध्यान में रखनी है। अगर इसमें बात करें हम अकबर के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, तो अकबर का जन्म कब हुआ था? तो अकबर का जन्म हुआ था पंद्रह सौ बतालीस ईस्वी में अमरकोट में। उनकी माता जी का नाम क्या था? अकबर की माता जी का नाम तो हमीदा बानो बेगम अकबर की माता का नाम था। और अकबर जो था उसका संरक्षक कौन था, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो बैरम खां उसका संरक्षक रहा था। और कब राजगद्दी पर बैठा अकबर? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में राज्य राज्याभिषेक हुआ था अकबर का। कहाँ पे? कलाबौर में हुआ था। ये बात भी अपने ध्यान में रखनी है।
अगर हम बात करें कि जजिया जो भारत में था तो इसको समाप्त किसने किया था, तो ये अकबर ने ही समाप्त किया था पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। और पंद्रह सौ इकहत्तर में अकबर ने बुलंद दरवाज़ा बनाया, किसके उपलक्ष्य में? गुजरात विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी में स्थापना की बुलंद दरवाजे की। तो अकबर के टाइम में हल्दी घाटी का युद्ध भी हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में, जिसमें अकबर ने मे, मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप को हराया था और अकबर की जगह इस युद्ध में उनका सेनापति राजा मानसिंह लड़ा था। ये भी बात आपने ध्यान में रखनी है, ये भी Previous Year Paper में पूछा जा चुका है। और अकबर के टाइम इबादत खाने की स्थापना हुई थी पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में, ये भी बात आपने ध्यान में रखनी है। एक धर्म की स्थापना की गई थी अकबर के अकबर के द्वारा पंद्रह सौ बासी में, जिसे तौहीद ए इलाही या इसका दूसरा नाम दीन ए इलाही ना था इस धर्म का। तो कभी तौहीद ए इलाही पूछ पूछ लिया जाता है और कभी दीन ए इलाही, ये दोनों एक ही हैं। तो पंद्रह सौ बासी में स्थापना करी अकबर ने। और किसने सबसे पहले ये दीन इलाही धर्म को अपनाया, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है Previous Year Paper में। तो बीरबल जो हिंदू था उसने सबसे पहले स्वीकार की स्वीकार किया था दीन इलाही धर्म। और अगर अकबर के नौ रत्नों की बात करें तो कौन कौन उसके दरबार में कौन कौन से नौ रत्न थे, क्या नाम थे उनके, तो ये भी Previous Year Paper में पूछा जा जा चुका है। जैसे बीरबल, मानसिंह, फैजी, टोडरमल, खाने खाना, अबुल फजल, तानसेन, मुल्ला दो प्याजा, हकीम मुकाम, ये सारे अकबर के नौ रत्न थे। और ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है कि अकबर ने महाभारत का जो ट्रांसलेशन करी थी वो किसने करी थी और उस ट्रांसलेशन का नाम क्या था। रमजानामा, रमजानामा उस ट्रांसलेशन का नाम था जो करी थी बदायूनी और नकीब खान ने महाभारत की। ये भी बात आपने ध्यान रखनी है। अगर चौदहवें क्वेश्चन की बात करें तो which Rajput ruler performed Ashwamedha Yagya in second half of eighteen century. अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में किस राजपूत शासक ने अश्वमेघ यज्ञ किया था? तो ये किया था आपका सवाई जय सिंह ने। Final answer key के अकॉर्डिंग ये आंसर है इसका फोर्टीन्थ का बी। अगर फिफ्टींथ की बात करें, who was the first governor general of Bengal, तो ये पीछे भी मैंने आपको बताया था कि प्रीवियस ईयर में आता है, तो वॉरेन हेस्टिंग्स भी इसका आंसर होगा।
सोलहवें क्वेश्चन की बात करें, the Indian sepoy first mutinied during the Khalistan के दौरान भारतीय सिपाहियों ने पहली बार विद्रोह किया था। तो भारतीय सिपाहियों ने पहली बार विद्रोह किया था बक्सर के युद्ध में। डी इसका आंसर होगा। अगर हम बक्सर के युद्ध की बात करें तो कब हुआ था? ये युद्ध हुआ था आपका सेवेंटी सिक्सटी फोर में। और ये किसके बीच हुआ था? ये हुआ था आपका ब्रिटिश इंडिया के बीच में और ये इंडिया की अलायंस थी जिसमें बंगाल, अवध और मुग़ल एम्पायर शामिल थे। इसमें हार हुई थी अलायंस की। तो और ब्रिटिश इंडिया का जो कमांडर था वो कौन था इस युद्ध में, बक्सर के युद्ध में? तो हेक्टर मुनरो कमांडर था। और इसमें बात करें अगर बैटल ऑफ प्लेसी की तो सतारह सौ सतवंजा में हुई थी। अगर फर्स्ट एंग्लो मैसूर वार की बात करें तो seventy sixty seven to sixty nine तक हुई थी। और जो फर्स्ट एंग्लो मैसूर वार था उसमें हैदर अली की जीत हुई थी। अगर रोहिलार वार की बात करें, रोहिला युद्ध की बात करें तो यह युद्ध हुआ था आपका सतारह सौ चौहत्तर एडी में, सेवेंटी सेवेंटी फोर एडी में। ये भी बात आपने ध्यान में रखनी है। सेवनटीन क्वेश्चन की बात करें, the first Indian to undergo imprisonment in 1882 was, अठारह सौ बासी में कारावास भुगतने वाला प्रथम भारतीय था। तो ये था आपका सी विजया राघवाचार्य ए, ये इसका आंसर होगा। एटीन्थ क्वेश्चन, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी कब अस्तित्व में आई? तो ये आई थी आपके सी 1925 में। और जो फर्स्ट कॉन्फ्रेंस हुई थी कम्युनिस्ट पार्टी पार्टी की, वो कहाँ ऑर्गेनाइज्ड हुई थी? तो वो ऑर्गेनाइज्ड हुई थी कानपुर में। ये भी क्वेश्चन Previous Year Paper में पूछा गया है। नाइनटीन क्वेश्चन की बात करें तो लंदन में आयोजित किस गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी उपस्थित थे? तो ये था आपका सेकंड गोलमेज सम्मेलन। अगर हम गोलमेज सम्मेलन की बात करें तो इसमें ये क्वेश्चन भी बनता है कि किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में कौन प्रेजेंट था? तो बी आर अंबेडकर ने तीनों गोलमेज आंदोलन में ये प्रेजेंट थे। अगर हम बात करें नाइनटीन ट्वेंटी थ्री की, तो इस टाइम क्या हुआ था? तो इस टाइम 1923 में स्वराज स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी। किसने करी थी? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू द्वारा। ये भी बात आपने ध्यान रखनी है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बीसवां क्वेश्चन, प्रसिद्ध भारतीय राष्ट्रीय सैन्य अभ्यास दिल्ली के लाल किले में किस वर्ष हुआ? तो ये हुआ था आपका बी 1945 में। बी इसका आंसर होगा final answer key के अकॉर्डिंग।
इक्कीसवें क्वेश्चन की बात करें तो मुख्य ची, चिकनी मिट्टी से निर्मित शैल कहलाती है, तो ये कहलाती है आपकी मृत्तिकामय शैल। Final answer key के अकॉर्डिंग ये आंसर होगा इसका। बाईसवां क्वेश्चन, नापे जटिल खाली स्थान का प्रमाण है, तो ये किसका प्रमाण है? तो ये है आपका folding A. Final answer key के अकॉर्डिंग इसका आंसर ए है। तेईसवें क्वेश्चन की बात करें तो the earthquakes are result of, भूकंप इसका परिणाम है, तो भूकंप आपका परिणाम है सडन मूवमेंट्स का, बी इसका आंसर होगा। चौबीसवें question, which cyclone is typical of middle and high latitude, कौन सा चक्रवात मध्य एवं उच्च अक्षांश का प्रतिरूपी है? तो ये है आपका ट्वेंटी फोर्थ का ए, तापमान चक्रवात। पच्चीसवां क्वेश्चन, बैंगनी घुमावदार पवन वाले कीप आकार के बादल कहलाते हैं, funnel shaped cloud with violet whirl winds is named as, तो ये कहलाते हैं आपके टोर्नेडो, सी। अगर टोर्नेडो की बात करें तो टोर्नेडो कहाँ पे प्रोमिनेंट हैं? तो ये सेंट्रल अमेरिका में पाए जाते हैं मुख्यतः। ट्वेंटी सिक्स की बात करें तो रीने रिनेल धारा कहाँ पाई जाती है? तो रिनेल धारा है आपकी अटलांटिक ओशियन में पाई जाती है, सी इसका आंसर होगा। Twenty seventh, the largest variety of plants and animal is found in, तो ये फाउंड होते हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में, बी इसका आंसर होगा। याकुत पाए जाते हैं, तो याकुत पाए जाते हैं आपके साइबेरिया में, ठीक है, ये बात है आपने ध्यान रखनी है। और साइबेरिया कहाँ पे है? ये रसिया में है। और अलास्का यूएसए में है। और कनाडा की कैपिटल की बात करें तो ओटावा इसकी कैपिटल है, तो ये भी बातें आपने ध्यान में रखनी है। आँखों का एपिकैंथिक कोल्ड पाया जाता है, तो ये मंगोलाइड्स में पाया जाता है, धंसी हुई आंखें अंदर को। तीसवें क्वेश्चन की बात करें तो Soo Canal is situated in, Soo Canal कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है आपकी कनाडा में, बी आंसर होगा final answer key के अकॉर्डिंग। थर्टी वन की बात करें, the highest peak of Nilgiri hills is known as, तो नीलगिरी पहाड़ी की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो थर्टी वन का होगा आपका डी, इनमें से कोई नहीं, final answer key के अकॉर्डिंग। अगर हम बात करें हाईएस्ट पीक ऑफ नीलगिरी की, तो डोडाबेट्टा इसकी हाईएस्ट पीक है, इसका आंसर ये होगा, पर ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो ये भी आपने ध्यान में रखना है। Which of the following rivers does not pass through Punjab, निम्न में से कौन सी नदी पंजाब से नहीं गुजरती है?
तो इनमें से आपकी सी सिंधु इंडस नदी पंजाब से होकर नहीं गुजरती है। थर्टी थ्री क्वेश्चन, तैंतीसवां question, the easterly depressions develop over the, पूर्वी अवनमन विकसित होता है तो ये विकसित होता है आपका बे ऑफ बंगाल में, बी आंसर होगा इसका। Thirty fourth, which of the following soil types is called kari in Kerala? निम्न में से मिट्टी के किस प्रकार को केरल में करी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका पिटमय लवणीय मिट्टी को, ए आंसर होगा। Thirty five, the Narmada and Tapti rivers flank the, Narmada और ताप्ती नदियाँ इसके पार्श्व में आगे बढ़ती हैं तो ये बढ़ती हैं आपकी सतपुड़ा वर्तमा पर्वतमाला में। और जो सतपुड़ा आपकी रेंज है ये मध्य प्रदेश और गुजरात में पड़ती है, ये भी आपने ध्यान रखना है। थर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें, the largest producer of petroleum in India is, तो ये है आपका Gujarat, D. Thirty seventh, which of the following place is not a chief centre of teak collection? निम्न में से कौन सा स्थान सागौन संग्रहण का मुख्य केंद्र नहीं है? तो अहमदाबाद नहीं है, जबलपुर, चंद्रपुर, बलहरसा है। टिकवुड वो होती है जिसमें इसका यूज आपका फर्नीचर बनाने में यूज होता है। थर्टी एट्थ, निम्न में से कौन सी एक खरीफ फसल नहीं है? तो इसमें जौ आपकी खरीफ फसल नहीं है, चावल, ज्वार, तिल ये सारी आपकी खरीफ फसल हैं। और अगर हम बात करें रबी के फसल की, तो रबी के फसल में गेहूं और जौ आते हैं, ये बातें भी आपने ध्यान में रखनी है। Thirty ninth question, which of the following states is not covered by the western railway zone? निम्न में से कौन सा राज्य पश्चिमी रेलवे जोन के अंतर्गत नहीं आता? तो इसमें बिहार नहीं आता आपका, इसका आंसर होगा डी, बिहार। फोर्टी की बात करें तो कोराडी थर्मल प्रोजेक्ट विद्युत आपूर्ति करता है। Koradi thermal project supplies power to, तो ये किसको सप्लाई देता है? ये देता है आपके सप्लाई महाराष्ट्र को, ए का आंसर होगा। Who was the chairman of provincial constitution committee of the constituent assembly? संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति का चेयरमैन कौन था? तो ये चेयरमैन थे आपके Sardar Patel, provincial constitution committee के। अगर हम डॉक्टर बी आर अंबेडकर की बात करें तो ये first law minister of India रहे हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की बात करें तो ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की बात करें तो ये फर्स्ट प्रेसिडेंट रहे हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के। ये भी बातें अपने ध्यान में रखनी है। Forty second question, the concept of judicial review in our constitution has been taken from the constitution of, तो जुडिशियल जो रिव्यू है ये यूएसए से लिया गया है।
अगर हम बात करें और क्या-क्या चीज़ें अडॉप्ट की गई हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अदर कंट्री से, तो कनाडा से अडॉप्ट किया गया है हमने फेडरल सिस्टम, ऑस्ट्रेलिया से हमने अडॉप्ट किया है कंकरेंट लिस्ट, समवर्ती सूची, और joint sitting of two houses of parliament भी हमने कनाडा से, ए, सॉरी ऑस्ट्रेलिया से अडॉप्ट की है। इंग्लैंड से हमने सिंगल सिटीजनशिप अडॉप्ट की है। यूएसए से हमने अडॉप्ट किया है प्रस्तावना, सुप्रीम कोर्ट का गठन, उपराष्ट्रपति का पद, ये सारे हमने यूएसए से अडॉप्ट किए हैं। अगर यूएसएस बात यूएसएसआर की बात करें, रसिया की बात करें, तो इससे हमने फंडामेंटल ड्यूटीज़ अडॉप्ट की हैं। साउथ अफ्रीका की बात करें तो इससे अडॉप्ट किया है हमने अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कैसे किया जाता है ये भी अडॉप्ट किया गया है साउथ अफ्रीका से। और आयरलैंड से हमने अडॉप्ट किया है DPSP, directive principle of state policy, जो हमारे पार्ट फोर्थ में है। और जर्मनी से हमने इमरजेंसी अडॉप्ट की है। ये बातें भी आपने ध्यान में रखनी है। Forty three question, which article of Indian constitution provide for the constitution of Panchayati Raj. भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज संस्थानों के लिए प्रावधान करता है? तो ये करता है आपका अनुच्छेद चालीस B answer. Fundamental rights are not given to, जो फंडामेंटल राइट हैं वो पॉलिटिकल सफर्स, राजनैतिक हानि उठाने वालों को नहीं दिए जाते। फोर्टी फाइव क्वेश्चन की बात करें तो recommendation to the president of India on the specific union state fiscal relations are made by the, विशिष्ट संघ राज्य वित्तीय संबंधों पर भारत के राष्ट्रपति को अनुशंसाएं की जाती हैं किसके द्वारा? वित्त आयोग के द्वारा। फाइनेंस कमीशन कौन से आर्टिकल में आता है? आर्टिकल टू दो सौ अस्सी। ये बातें अपने ध्यान में रखनी है। Forty six question, what is period of appointment of the comptroller and auditor general of India. तो इसका आंसर होगा सी, सिक्स ईयर और sixty five years of age whichever is earlier. अगर हम कैग की बात करें, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की, तो ये आपका आता है आर्टिकल 148 में। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। Which is competent to dissolve the Rajya Sabha. Rajya Sabha के विघटन के लिए कौन सक्षम नहीं है? तो इसका आंसर होगा डी, कोई भी नहीं, क्योंकि राज्यसभा परमानेंट है, ये कभी डिसॉल्व नहीं हो सकती। डिसॉल्व जो होती है वो लोकसभा होती है। ये भी अब बात आपने ध्यान में रखनी है। Forty eight, what could be the maximum time limit of zero hours. तो कोई टाइम लिमिट नहीं है जीरो आवर्स की, डी होगा इसका, none of these.
Forty ninth, who remains in office as long as the president of India wishes. कौन भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर रहता है? तो ये रहता है आपका राज्यपाल, गवर्नर। जब तक प्रेसिडेंट चाहे तब तक वो राज्यपाल के पद पर रह सकता है। अगर हम प्रेसिडेंट की बात करें तो कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 52 में आते हैं। उपराष्ट्रपति हमारे आर्टिकल 63 में आते हैं। गवर्नर जो स्टेट के होते हैं वो आर्टिकल 153 में आते हैं, एक सौ तिरवंजा में आते हैं। ये बातें भी अपने ध्यान में रखनी है। और high court जजेस addresses his letter of resignation of, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र सौंपता है, तो ये सौंपता है राष्ट्रपति को। A. Fifty one question, the most controversial amendment pass during the emergency was, तो ये पास हुई थी बी, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट उन्नीस सौ छिहत्तर में। Fifty two, the salary and allowances of the governor are charge to, राज्यपाल के वेतन और भत्ते प्रभारित किए जाते हैं, तो ये किए जाते हैं राज्य की संचित निधि से। ए आंसर होगा। Fifty three, which language is not recognised in eighth constitution of the schedule of the constitution of India, तो इंग्लिश रिकॉग्नाइज नहीं की गई थी। अगर हम बात करें तो लैंग्वेजें कितनी हैं ऑफिशियल, तो बाईस लैंग्वेजें हैं अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। Fifty fourth, the national human rights commission is a, तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, वैधानिक निकाय। फिफ्टी फाइव क्वेश्चन की बात करें तो the central administration tribunal deal deals with, ये डील करती है recruitment and all service matters इससे। फिफ्टी सिक्स की बात करें, per capita income is obtained by dividing national income by, राष्ट्रीय आय को इससे भाजित करके प्रति व्यक्ति आय प्राप्त की जाती है, तो ये की जाती है देश की कुल जनसंख्या से भाजित करके। National agriculture insurance scheme replacing comprehensive crop insurance scheme was introduced in the year, तो ये इंट्रोड्यूस हुई थी आपकी उन्नीस सौ निन्यानवे में। डी आंसर होगा इसका final answer key के according. Fifty eight eighth, the central cooperative banks are in direct touch with, केंद्रीय सहकारी बैंक सीधे संपर्क में रहती है, तो ये संपर्क में रहती है आपकी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक से। बी आंसर होगा इसका। फिफ्टी नाइन्थ, भारतीय योजना का कौन सा दशक कृषि उन्नति के लिए सर्वोत्तम रहा है? तो यह रहा है आपका सिक्सटी का दशक, साठ का दशक।
सिक्सटी क्वेश्चन, बंधक मजदूर प्रणाली उन्मूलन अधिनियम कब बना? तो ये बना था आपका डी 1976 में। Who wrote a book describing the theory of economic drain of India during the British rule? तो दादा भाई नौरोजी ने डिस्कवर करी थी ये book. Which of the following organisation is specially set up to boost overall rural development in India? तो नाबार्ड की स्थापना की गई थी ग्रामीण विकास के लिए। अगर हम नाबार्ड की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बासी को। किसने करी थी इसकी स्थापना? इसकी स्थापना जो करी थी उसकी कमेटी का नाम था शिवरमन कमेटी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। और इसका अगर फुल फॉर्म की बात करें नाबार्ड की, तो उसकी फुल फॉर्म भी पेपर में पूछी गई है। तो उसकी फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development. अगर इसमें बात करें हम सेबी की, जो ऑप्शन में दे रखा है, तो इसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में। सिडबी की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 2 अप्रैल 1990 में। सिडबी का हेडक्वार्टर है लखनऊ में। ये बातें भी आपने ध्यान रखनी है। आर बी आई की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को कलकत्ता में और नेशनलाइज्ड हुआ था आपका आरबीआई फर्स्ट जनवरी 1949 को। अगर आरबीआई की बात करें तो फर्स्ट गवर्नर कौन रहे हैं आरबीआई के? तो ऑसबॉर्न स्मिथ फर्स्ट गवर्नर रहे हैं आरबीआई के। अगर हम इंडिपेंडेंट इंडिया में बात करें कि आरबीआई के इंडिपेंडेंट इंडिया के टाइम कौन गवर्नर रहे हैं फर्स्ट, तो C D Deshmukh first governor रहे हैं। ये बात भी आपने ध्यान रखनी है। Sixty three question, the governor of India has replaced FERA by, जो फेरा है किसके द्वारा रिप्लेस किया गया? तो री रिप्लेस किया गया था आपके फेमा के द्वारा, B. Which of the following is not banking related system? तो इसको final answer key के अकॉर्डिंग क्रॉप कर दिया गया है, तो ये डिस्कस नहीं करेंगे। Sixty five question, which of the following is not a tax duty levied by the government of India? तो इसका होगा D, toll tax. Toll tax tax Bharat सरकार द्वारा लगाया जाने वाला कर शुल्क नहीं है। Sixty six question, the National Institute of Agriculture Marketing is located at, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका ए, जयपुर में। Where is the headquarter of International Bank for Reconstruction and Development located? अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो सिक्सटी सेवन्थ का आंसर होगा बी, वाशिंगटन डीसी में।
Sixty eighth question, a body falling freely under the action of gravity has, गुरुत्व की क्रिया के अधीन मुक्त रूप से गिरते हुए पिंड में होता है, तो इसमें कोई वेट नहीं होता, ए आंसर होगा इसका। Sixty ninth, the rate of doing work is called, तो ये कहलाता है power. In radiotherapy X rays are use to detect, तो final answer key के अकॉर्डिंग इसका आंसर है C, cancer. Bell metal is an alloy of, ये काफ़ी बार प्रीवियस ईयर में पेपर में पूछा गया है, तो अलॉय है कॉपर एंड टीन का, बी आंसर होगा। और डिटर्जेंट इज, तो डिटर्जेंट है आपका क्लीनिंग एजेंट है। Seventy third, cellphone used for wrapping is, तो लिप्टन रैपिंग के लिए प्रयुक्त प्रयुक्त सेलफोन है, तो ये है आपका रीजनरेटेड सेलुलोज, डी का आंसर होगा। सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन की बात करें तो रिफाई रिफामाइसिन किस रोग के उपचार की औषधि औषधि है, तो ये है ट्यूबरक्लोसिस की, तपेदिक की। सेवेंटी फाइव क्वेश्चन की बात करें तो which of the following is a thermosetting material, तो थर्मोसेटिंग मटेरियल आपका बेकेलाइट है, D. Commercial tea is prepared from, commercial tea किससे प्रिपेयर्ड होती है, तो ये प्रिपेयर्ड होती है आपकी पत्तियों से, सी इसका आंसर होगा। The major constituent of egg yolk is, अंड पीतक का मुख्य संगठक, final answer key के अकॉर्डिंग इसका आंसर ए है वसा। Solid carbon dioxide is called, तो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को ड्राई आइस ड्राई आइस कहा जाता है, ए इसका आंसर होगा। Bile juice is produced by, तो बाइल जूस आपका लीवर से प्रोड्यूस होता है, सी इसका आंसर होगा। The saffron for commercial use is obtained from, तो इसका आंसर होगा आपका डी, इनमें से कोई नहीं। जो सेफ्रॉन जो आपका ऑब्टेंड होता है वो स्टिग्मा से ऑब्टेंड होता है, ये इसका आंसर होगा, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। Eighty one, blood clotting will not occur in the absence of, तो इसका डी आंसर होगा डी, कैल्शियम की अनु अनुपस्थिति में रक्त का थक्का नहीं बनेगा। The most important food stuff without which one can not live it is, सर्वाधिक महत्वपूर्ण खाद्य पदार्थ जिसके बिना व्यक्ति जीवित नहीं रह सकता, तो ये है protein, B. Eighty third, iron is abundantly found in, तो ग्रीन वेजिटेबल में बहुत मात्रा में आयरन होता है। तो ये थे आपके जीके के क्वेश्चन। आगे हम बात करेंगे हिमाचल जीके की। तो ये है आपका एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन हिमाचल जी के, तो in which year Shimla municipality was created? तो 1850 में क्रिएट हुई थी म्यूनसिपैलिटी। एक सौ तेरह question, the Parashar lake is located in which district of Himachal Pradesh? तो पराशर लेक आपके मंडी जिले में है। अगर हम मंडी ज़िले में बात करें और झीलों की तो रिवालसर लेक मंडी ज़िले में स्थित है। इसके, इसको तैरते टापू की झील कहा जाता है और बौद्ध धर्म में पद्माकन के नाम से प्रसिद्ध है यह रिवालसर झील। कुमारवाह, कुंतभियोग, कालासर, सुखसर, सुखसर, पंडोह, यह सारी झीलें मंडी ज़िले में स्थित हैं। ये बातें अपने ध्यान में रखनी है। 114 Kunzum pass is famous for of Kunzum दर्रा प्रसिद्ध है स्पीति घाटी का, ए इसका आंसर होगा। Hattu peak is located in which district of Himachal Pradesh? तो इसका आंसर होगा D, none of this. Hattu peak जो है आपकी शिमला जिले में स्थित है, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। छतरी यात्रा प्रारंभ होती है तो ये प्रारंभ होती है चंबा से। 116 का भी। अगर हम चंबा की बात करें कि चंबा में कौन से कौन से मंदिर पाए मंदिर हैं तो शक्ति देवी मंदिर, लक्ष्मणा देवी मंदिर, मणिमहेश मंदिर, गणेश मंदिर, नरसिंह मंदिर, हरि राय मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर, चौरासी मंदिर, ये सारी आपके चंबा डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट हैं। निम्न में से कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में स्थित है? तो ये स्थित है आपके उत्तराखंड। खीर गंगा गर्म पानी का स्रोत अवस्थित है। 118 का डी कुल्लू, कुल्लू में अवस्थित है। Who was the last Mughal governor of Kangra fort in सतारह सौ चालीस? सतारह सौ चालीस में कांगड़ा किले का अंतिम मुगल गवर्नर कौन था? तो ये था आपका सैफ अली खान, डी। 120 क्वेश्चन, द्वितीय सिख युद्ध के दौरान सिब्बा राज्य से सिखों को किसने खदेड़ा था? तो ये खदेड़ा था आपका सी राम सिंह ने। ये सारे final answer key के अकॉर्डिंग आपको आंसर बताए जा रहे हैं जो आने वाले एग्जाम में आपके जरूर हेल्प करेंगे। एक सौ इक्कीस क्वेश्चन, नगरोटा किसके शक्ति और प्रतिष्ठा की गद्दी थी? तो ये थी कटोच राजवंश के। The first Lokayukta of Himachal Pradesh was, तो justice T V R Tatachari, C इसका आंसर होगा। Which of the following district of Himachal Pradesh is not associated with fraternal polyandry? Himachal Pradesh का निम्न में से कौन सा जिला भातृ बहुपति प्रथा से संबंधित नहीं है? तो ये कांगड़ा संबंधित नहीं है। किन्नौर और स्पीति और स्पीति और चंबा में ये प्रथा संबंधित है। The centre of Kangra school of painting was, तो ये थी सेंटर चित्रकला की कांगड़ा शैली का केंद्र था सुजानपुर।
त्रिलोकपुरी मंदिर किसकी मूर्ति का भवन है? तो ये भवन है आपका भगवान शिव की मूर्ति का। The most useful area for the cultivation of citrus variety of fruits is फलों के नींबू वंश किस्म की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी क्षेत्र है। तो ये क्षेत्र है आपका Shivalik. A. Agro economic research centre Himachal Pradesh के प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा आपका वन ट्वेंटी सेवन का सी, शिमला में। Agro economic research centre Shimla में स्थित है। C. In which year Himachal Pradesh board of school education was set up? तो इसका आंसर होगा आपका final answer key के अकॉर्डिंग इस आंसर को स्क्रैप कर दिया गया है वन ट्वेंटी एट्थ को, और इसका जो आंसर होगा वो होगा 1969 में एच पी बोस की स्थापना की गई। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। Which of the following district of Himachal Pradesh has the highest percentage of urban population? तो अर्बन पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। During which year first assembly election were held in Himachal Pradesh? तो उन्नीस सौ इक्यावन में हेल्ड हुए थे फर्स्ट असेंबली इलेक्शन। नौला लोक नृत्य किस घाटी में किया जाता है? तो ये चंबा घाटी में किया जाता है गद्दियों के द्वारा। बहादुरपुर किला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है बिलासपुर जिले में। निम्न में से कौन सिंधु नदी प्रणाली का हिस्सा नहीं है? एक सौ तैंतीस, तो ये आपका है, ये सारी हैं सी, इसका डी आंसर होगा। One thirty four, as per census दो हज़ार ग्यारह sex ratio in Himachal Pradesh, Himachal Pradesh की सेक्स रेशो नौ सौ बहत्तर। First member of the Rajya Sabha from Himachal Pradesh was, तो ये हैं हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा के प्रथम अध्यक्ष चिरंजी लाल वर्मा रहे हैं। तो ये थे क्वेश्चन आपके जीके के जो हमने पूरे डिस्कस कर लिए बिल्कुल डिटेल में, जो आने वाले एग्ज़ाम में आपकी हेल्प करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिए। धन्यवाद।